हेलो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे आपकी poem on killing a tree से word meanings, शब्दार्थ। हमारा फर्स्ट वर्ड है hack, H A C K, hack, भारी चोट लगाकर काटना। Next chop, C H O P, chop, कुल्हाड़ी से टुकड़े टुकड़े करना, कुल्हाड़ी से टुकड़े टुकड़े करना। Do it का वैसे मीनिंग होगा इसे करें, लेकिन यहाँ पोएम में आप ले सकते हैं प्रभावित करना। Twig, T W I G S, छोटी पतली शाखाएं। Miniature, M I N I A T U R E, miniature, छोटी छोटी। B O U G H S, boughs, B O U G H S, boughs, पेड़ की मुख्य डालें, या आप डालें कह सकते हैं। B O U G H S, boughs, पेड़ की डालें। एंकरिंग अर्थ, यानी कि धरती जो पेड़ को सहारा देती है। स्नैप्ड आउट, अचानक झटका लगाकर बाहर को उखाड़ना, जैसे पेड़ को, पेड़ की जड़ को झटका लगाकर धरती से बाहर निकाला जाता है, उखाड़ा जाता है। स्नैप्ड आउट, अचानक झटका लगाकर बाहर को उखाड़ना। अर्थ केव, पेड़ की जड़ों के द्वारा धरती में बनाया गया एक गुफानुमा गड्ढा। Strength of the tree, strength of the tree, पेड़ की स्ट्रेंथ, पेड़ की ताकत, यानी कि यहां आप कह सकते हैं पोएम में जड़ें जो पेड़ को शक्ति प्रदान करती हैं। Exposed, E X P O S E D, exposed, बाहर खुले में लाना। Source, S O U R C E, source, यानी कि स्रोत।
Next, scorching, S C O R C H I N G, S C O R C H I N G, scorching, धूप में झुलसा देना या झुलसा देना। Choking, C H O K I N G, choking, दम घुटना या आप कहें सांस लेने के अयोग्य बना देना। And then it is done, and then it is done, और तभी वास्तव में पेड़ मारा जाता है। ये आप मीनिंग यहाँ पोएम में ले सकते हैं। And then it is done का पोएम में मीनिंग है और तब अंततः वास्तव में पेड़ मारा जाता है। स्टूडेंट्स, ये word meanings आप अपनी नोटबुक्स में नोट डाउन करके लर्न और रिवाइज कीजिए। Thanks, have a nice day.